नमस्कार दोस्तों आज हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहे हैं आगर आपकी अथेली में ये जाल का निशान तो ये है बहुत आशुब तो जरा आप रहे हैं समबल कर दोस्तो हस्त्रेका विज्ञान में कई तरह के सुब और अशुब योगों और चिन्नों का जिक्र किया गया है विज्ञान जोतिस और हस्त्रेका विज्ञान की इन बातों को नहीं मानता लेकिन रामायन से लेकर महाबार तक में जोतिस के नियमों और अस्त्रेका के सुब और असुब चिन्नों से भविश्य कथन का जिक्र किया गया है इसलिए आज भी कई ऐसे लोग हैं जो इन पर आख मुंद कर यकिन करते हैं आईए यहां हम अठेली में दिखने वाले जाल चिन्नों के बारे में जानते हैं जिने सुब नहीं माना गया है अलग-अलग लोगों की अठेली में यह चिन अलग-अलग सानों पर हो सकते हैं अगर इस तरह की चिन आपकी अथेली पर नहीं है तो यह आपके लिए भहुती सुबसंकेत है और अगर है तो आपको संबल कर रहना चाहिए गुरु परवत पर जाल का निशान हसरेखा विज्यान के अनुसाद जिन लोगों की अथेली में गुरु परवत का जाल का चिन होता है वे एंकारी और स्वार्थी हो जाते हैं ऐसे लोग धरम करम के मामले में खुब दिखावा करते हैं सनी परवत पर जाल का चिन होने पर व्यक्ति को बहुत सतर्क और सजक रहना चाहिए इने किसी पर भी आख मुंद कर बरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि इनकी मित्तु समाने नहीं होती ऐसा समुद्र सास कहता है दोखा जैर या किसी एप्राकतिक तरीके से इनकी जान को खत इने पर पर तिष्टा की हानी का सामना करना पर सकता है सरकारी चेत्र में ऐसा फलता और सरकार से दंट की भी आसंका होती है मंगल परवत पर जाल का चिन मंगल पर पर जाल का चिल होने पर व्यक्ति को क्रोथ पर सयम रखना चाहिए क्योंकि वाद विवाद में आथियार का प्रयोग इनके लिए खतरनाक साबित होता है बुद्परवत पर जाल का चिन बुद्परवत यानि सबसे छोटी उंगली के पास जाल होने पर व्यक्ति भरोसे मंद नहीं होता ऐसा समुद्र सास्त में बताये गया है इस तरह के चिन वाले व्यक्तियों में छलकपच चोरी की यादत भी होती है ऐसा माना जाता है सुक्र परवत पर जाल का चिन सुक्र परवत पर जाल चिन होने से व्यक्ति को बहुत अधिक कामुक माना जाता है ऐसे लोगों को अपने मन पर सयम रखने में काफी दिकत का सामना करना पड़ता है इस्त्रियों के मामलों में ये बहुत कमजोर होते हैं इन्हें इस्त्रियों से दूर रखना चाहिए क्योंकि इन से गंभीर नुक्सान हो सकता है क्यारे दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तो जय हिंद्ड